इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मुरादाबाद मंडल के कमिश्नर आंजनेय कुमार जी, जिनसे सीधे बात कर लेते हैं। सर, आपको ढेर सारी शुभकामनाएं एक वर्ष का कार्यकाल बढ़ने पर।
Thank you.
आ, सर, यूपी में आपका एक वर्ष का और कार्यकाल बढ़ गया है, इसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, तो एक प्रक्रिया है, ये सरकार का निर्णय है और मुझे खुशी है कि मुझे और सेवा करने का, प्रदेश को, प्रदेश की सेवा करने का मौका मिलेगा। मैं खुशकिस्मत हूँ कि आ, मैं ए, मेरा मुझे थोड़ा और समय मिल पाया। आ, इससे ज़्यादा मैं क्या कहूँगा कि आ, जो समय मिल पाया उसको मैं पूरा प्रयास करूँगा कि जितना बेहतर पब्लिक के लिए कर सकता हूँ करूँ।
देखिए, रामपुर के लोगों ने आपका कार्यकाल बढ़ने के लिए दुआ की और ख़ास तौर से मुसलमानों ने आपके लिए दुआ की थी, क्या ये कहीं ना कहीं उनका भी असर हुआ है?
आ, इस पे मैं क्या बोलूँ, लेकिन हाँ, जिन जो लोग वेल विशर्स हैं उन सारे लोगों का मैं धन्यवाद करता हूँ। मैं अपने आप को खुशकिस्मत मानता हूँ कि लोगों का मेरे में विश्वास है और ये सबसे बड़ी किसी भी के लिए भी बहुत बड़ी ताकत होती है।
देखिए, जो आज़म खान के पहले करीबी हुआ करते थे आज उनसे दूर हैं और वही लोग आपके कार्यकाल बढ़ने पर खुशी में मिठाइयाँ भी बांट रहे हैं, ऐसा क्यों है?
अब ये बेहतर वो बेहतर बता सकते हैं। आ, मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि जो चीज़ फोकस की जाती है, आप देखिए रामपुर में दो साल से ज़्यादा का जो कार्यकाल रहा उसमें चाहे वो दो कोरोना काल से पहले का पीरियड हो या कोरोना पीरियड में हो या उसके बाद का लॉकडाउन के पीरियड में भी, मैं ज़्यादा फोकस करता हूँ जो मुझे ड्यूटीज़ दी जाती हैं उसके। माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो जो एक सरकार की व्यवस्था बनाई है और उसमें जो हम लोगों को दायित्व दिया है उस दायित्व को पूरी तरह पूरा करने का। <clears throat> तो रामपुर में अपने कार्यकाल के दौरान मैंने बहुत सारी बहुत सारी चीज़ें मैं कर पाया, वो चाहे बच्चों के लिए हो, चाहे एनीमिया पे हो, महिलाओं के लिए हो, चाहे वो आ, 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 वाटर पे हो या फिर लोगों के लिए लॉकडाउन के दौरान लोगों के सर्विसेज करने का हो, स्वास्थ्य सेवाएं हो, एजुकेशन हो, उन सारी चीज़ों पर लोगों के सहयोग से मैं तीन प्राइमरी स्कूल्स भी बना पाया, सात आंगनवाड़ी केंद्र भी बेहतर कर पाया, आंगनवाड़ी केंद्रों को और बेहतर करने की कोशिश की। बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके लिए जिसके लिए मैं रामपुर को याद रखना चाहूँगा। अब ये अलग बात है कि लोगों को एक ही चीज़ से ज़्यादा लोग मुझे जोड़ते हैं, वो एक एक संयोग मात्र है कि जिसमें कोई भी रहता मेरी जगह तो शायद जो चीज़ हो जो चीज़ हुई वो होती, वो करता, क्योंकि हम कानूनन बाध्य हैं, विधिक रूप से चीज़ें करने के लिए बाध्य हैं।
लेकिन हाँ, मैं अपने कार्यकाल को इसी बात के लिए याद करना चाहूँगा कि हम पब्लिक मतलब हम सिविल सर्वेंट्स हैं, हम पब्लिक की सेवा के लिए हैं और जितना मैं अपना समय लोगों की सेवा के लिए दे पाया उतना बेहतर।
देखिए, मुरादाबाद मंडल में जितने भी ज़िले हैं उसमें से सबसे ज़्यादा जो रामपुर के लोग हैं वही आपको प्यार करते हैं, वही आपका अजीज़ क्यों रहा है?
नहीं, ऐसा नहीं है। रामपुर में चूँकि सर्व किया है मैंने तो लोगों से ताल्लुकात ज़्यादा हैं। आज भी लोग रामपुर के लोग आते हैं, लेकिन मेरे पास पूरे मंडल से लोग आते हैं। आप देखें, अगर यहाँ पे पब्लिक काफ़ी आती है, अमरोहा से भी लोग आते हैं, संभल से भी आते हैं, बिजनौर जैसे दूर पड़ता है फिर भी बिजनौर से बहुत सारे लोग आते हैं और मुरादाबाद में तो मैं हूँ ही। आ, बस कुल मिला के एक उद्देश्य है सरकार की जो नीतियाँ हैं उनको सही ढंग से लागू करना, पारदर्शिता रखना प्रशासन में और लोगों के भरोसे को कायम रखना, जन समस्याओं का ज़्यादा से ज़्यादा निस्तारण करना, और हम उसी पे फोकस करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। तो जितना हम बेहतर करते जाएंगे जनता का विश्वास हमारे ऊपर रहेगा। और हम, मैं मैं अक्सर कहता हूँ कि हम सरकार के मैसेंजर हैं। हम जितना बेहतर करेंगे सरकार का संदेश उतना लोगों में बेहतर जाएगा। और सरकार का मैंडेट ही हमारे लिए यही है कि जो सरकार ने लोगों की बेहतरी के लिए नीतियाँ बनाई हैं उनको हम बेहतर तरीके से लागू कर सकें।
देखिए, azamkhan के साथ जो भी हुआ, चाहे वो लोकसभा का उपचुनाव हुआ या विधानसभा का उपचुनाव हुआ, उसके लिए वो आप ही को क्यों जिम्मेदार ठहराते हैं?
देखिए, मैं फिर से यही कहूँगा कि ये वो बेहतर जानते हैं क्योंकि मेरे कार्यकाल में कई सारे एक्शंस हुए इसलिए, लेकिन यहाँ पे व्यक्तिगत कुछ भी नहीं है। लोग व्यक्तिगत रूप से जोड़ने की कोशिश करते हैं। मैं डिस्पोजल ऑफ ड्यूटी के अंतर्गत मैंने जो किया वो साक्ष्यों के साथ है। वो सिर्फ एक व्यक्ति का काम नहीं है, वो पूरी टीम का काम है। वो आप देखेंगे एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स, पुलिस, अब इस समय तो सारा कुछ कोर्ट में है। कोर्ट में हमारे प्रोसिक्यूशन की टीम जो अनसंग हीरोज़ हैं, जो कि मेहनत करते हैं हर एक दस्तावेज पे, कोर्ट के सामने सही ढंग से प्रेजेंट करते हैं, वो भी उस उतने ही इम्पॉर्टेंट हैं। और सबसे बड़ी बात यह कि सरकार का जो मैंडेट है वो ये है, गलत को गलत के विरुद्ध कार्रवाई करना, सही को प्रतिस्थापित करने का प्रयास करना। हमारा कुल मिला के काम यही है, उसमें व्यक्तिगत जैसा कुछ भी नहीं है। अब मेरे कार्यकाल के दौरान वो चीज़ें हुई और संजोग से मैं यहाँ पर, पर कमिश्नर हूँ तो उससे जोड़ा जाए, ये अलग बात है। आ, ऐसा होना नहीं चाहिए और नहीं मेरी तरफ से कहीं पे कोई व्यक्तिगत है।
देखिए, पहले इस तरह की गतिविधियाँ नहीं हुई थी, पहले भी सरकार रही है, पहले भी azamkhan थे, तो इस तरह की गतिविधियाँ नहीं हुई थी पहले।
क्योंकि चीज़ों को आ, फील्ड पर लाने में समय लगता है। कोई भी चीज़ अचानक से आप किसी के, क्योंकि एक प्रोसीजर है, अचानक से आप किसी के विरुद्ध एक्शन नहीं कर देंगे। उसके लिए जब तक आप पूरा प्रोसीजर नहीं करेंगे, सत्रह से लेके सत्रह और अट्ठारह दो वर्षों में मेरे पूर्ववर्तियों ने काफ़ी उस पर प्रोसीजरल कार्रवाई कर दी थी, इसलिए मेरे लिए आसान रहा कि उसके आगे मैं बढ़ पाया। और मैं आपको उदाहरण दूंगा, जैसे आ, एक गेट गिराया गया था जो पीडब्ल्यूडी की रोड पर था, उसमें मेरा आदेश नहीं था, मेरे पूर्ववर्ती का आदेश था। इसके साथ ही यतीम खाने पे जो कार्रवाई हुई, पूर्ववर्ती का आदेश था। इसके साथ ही मतलब मैं अगर देखूं तो कई सारे उसमें आपको चीज़ें मिल जाएंगी जो मेरे पूर्ववर्ती ऑलरेडी कर चुके थे, मुझे सिर्फ एग्जीक्यूट करना था। अब ये है कि समय जिस तरीके से जो चरण लेता है उस चरण के हिसाब से कार्रवाइयाँ होती हैं और प्रोसीजर पूरा होने के बाद ही कार्रवाई होती है और प्रोसीजर जिस तरीके का है उसमें समय लग जाता है।
ये थे हमारे साथ आंजनेय कुमार जी, जिनका कहना है कि मैं जैसे कि लोगों की सेवा में रहा रामपुर की और जिस तरह से उनका विश्वास मैंने बनाए रखा, आगे भी इसी तरह से कायम रहेगा। मेरे सहयोगी के साथ मैं अंजू प्रजापति, JANTA AUR SATTA, Moradabad.